Hello to all my dear students, कैसे हैं आप सभी? स्वागत करती हूं मैं parul singh, आपकी हिंदी Educator, आप सभी का Unacademy पर। कैसे हैं सभी लोग? तो गाइस बात करते हैं यहाँ पर हम एग्ज़ाम के बारे में। जैसा कि थंबनेल में आप लोगों को दिख ही गया होगा कि एग्ज़ाम तो ऑफलाइन होने ही वाला है, ये बात आप लोगों को पहले से ही पता है। लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो पहली बार ऑफलाइन पेपर दे रहे होंगे। काफ़ी सारे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक केवल ऑनलाइन पेपर को ही दिया होगा, ऑनलाइन परीक्षा ही फेस की होगी, उन्होंने कभी ऑफलाइन पेपर नहीं दिया होगा। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पहली बार ओएमआर शीट के साथ रूबरू होंगे और कई सारे तो ऐसे होंगे जो ओएमआर शीट को फिल करते वक्त भी गलती करेंगे। और यहाँ पर उन गलतियों का डर कि अगर हमसे कोई गलती हो गई तो क्या हमारी ओएमआर शीट रिजेक्ट हो जाएगी या ओएमआर शीट जो है वो कैसे फिल करनी है। Offline Exam का सबसे बड़ा डर जो होता है वो यही होता है कि भाई ओएमआर शीट फिल करते समय हमसे कोई भी गलती ना हो। इस डर को कैसे दूर करना है ये बात आज मैं सेशन में आप लोगों के साथ साझा करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और बात बताने वाली हूँ जिसके बारे में यहाँ पर आप लोगों का जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जानते हैं किसके बारे में। सबसे पहले हम यहाँ पर जानते हैं Unacademy के द्वारा यहाँ पर सेवन डेज फ्री ट्रायल जो है वो शुरू हो चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक सेवन डेज फ्री ट्रायल में एनरोल नहीं किया है गाइस, तो छः तारीख को ये ट्रायल जो है वो शुरू हो चुका है और आप लोगों ने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से एनरोल कर लो। लास्ट डेट यहाँ पर आप लोगों को विजिबल हो रही है, यहाँ पर नौ तारीख क्या है, नौ तारीख लास्ट डेट है। छः तारीख से ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। कल मुझसे कई सारे बच्चों ने ये पूछा कि क्या मैम ये बिल्कुल फ्री है या फिर इसमें हमें कुछ पैसे भी देने हैं। तो भाई यहाँ पर क्लियरली मेंशन है seven day free trial is free, और फ्री का मतलब होता है बिल्कुल फ्री, इस पे कोई चार्जेस नहीं होते हैं, आपको एक रुपया भी नहीं देना है। सात दिन के लिए आप हमारे स्पेशल बैच नहीं, आप हमारे जो रनिंग पेड बैचेस हैं जिनको आप पैसे देकर एनरोल करते हैं, आप अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसमें आप लोग एनरोल कर सकते हैं इन पेड बैचेस में। पेड बैचेस में एनरोल ये केवल सात दिन का मौका है जिसमें आप लोगों को यहाँ पर सभी ऑनलाइन क्लासेस, अब ऑनलाइन क्लासेस यानी कि आपकी पेपर वन और पेपर टू दोनों की आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस यहाँ पर मिलने वाली हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को स्टडी मटेरियल और इसके साथ साथ आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड होने वाली है। तो गाइज देर नहीं करनी है, Unacademy ऐप डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड करने के साथ साथ जल्दी से एनरोल कर लेना है। साथ ही साथ यहाँ पर कई सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो लोग सोच रहे होंगे कि मैम मैंने पहले एनरोल भी किया था, आराम से हो गया, इस बार एनरोल नहीं कर पा रहा हूँ। तो जितने भी बच्चे हैं जो लोग एनरोल नहीं कर पा रहे हैं, आप किसी नए नंबर से ट्राई करें। जिसने पहले सेवन डे फ्री ट्रायल में एनरोल कर लिया होगा वो अब दोबारा सेम नंबर के साथ में एनरोल नहीं कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको एक नए नंबर के साथ क्या करना है, एक नए नंबर के साथ आप लोगों को एनरोल करना है और जुड़ जाना है फटाफट से अपने पेपर वन पेपर टू के सभी डाउट्स लेकर अपने प्रिय फैकल्टी के साथ में। अब चलिए बात कर लेते हैं, हमारा जो टॉपिक था यहाँ पर उस टॉपिक के बारे में बात करते हैं कि भाई यहाँ पर जो हमारा मेन टॉपिक है कि मैम ऑफलाइन हम लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है और इसका एग्ज़ाम का डर जो है, वैसे मैं यहाँ पर ये कहूँगी कि इस एग्ज़ाम का डर सभी बच्चों के मन में नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट तो इस बात को लेकर खुश हैं कि भाई पेपर जो है वो ऑफलाइन हो रहा है, चूँकि मैथ रीजनिंग डीआई इन सबको करने में दिक्कत होती थी, अब हम ऑफलाइन इनको सॉल्व कर लेंगे। तो काफ़ी सारे बच्चे तो इस बात से खुश हैं। काफ़ी सारे बच्चे इसके नेगेटिव इम्पैक्ट को लेकर डर रहे हैं कि अब हमें क्वेश्चन एक बार में फिल करना होगा, अब हम किसी क्वेश्चन पर दोबारा नहीं जा सकते हैं, अब हमें पूरा पेपर एक बार में ही सही से पढ़ना होगा। प्लस Offline Exam थोड़ा सा टाइम टेकिंग भी हो जाता है, पेपर वन पेपर टू के बीच में कोई भी गैप भी नहीं है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर कैसे करना है, टाइम वही तीन घंटे है और ऑफलाइन पेपर है। तीन घंटे ऑनलाइन भी होता था, अब तीन घंटे ऑफलाइन में भी है, बराबर समय दिया जा रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करती हूँ कि अगर आप पेपर की प्रिपरेशन अभी से कर रहे हो तो इसके साथ में एक चीज़ का मुख्य बात यह है जिसका ध्यान रखना है कि अब आप क्या लगा रहे होगे। इस समय आप लोगों ने अपने मॉक टेस्ट लगाना यहाँ पर क्या कर दिया होगा, शुरू कर दिया होगा। सबके पास में प्रीवियस ईयर के पीवाईक्यूज तो होंगे ही होंगे, तो आप अपनी परीक्षा से कितने दिन पहले, अपनी परीक्षा से लगभग पंद्रह दिन पहले, यानी कि आप लोगों का एग्जाम कितना है, आप लोगों का एग्जाम जो है ये 18 जून को आप लोगों का एग्जाम है, और 18 जून से पहले यानी कि लगभग आप एक या दो जून से अपनी तैयारी इन पीवाईक्यूज को सॉल्व करना शुरू करेंगे। काफी सारे बच्चों ने तो अभी से कर दिया होगा। तो जब आप क्वेश्चन पर टिक करेंगे ना, ये जो पीवाईक्यू सॉल्व करने का काम है ना, इस पीवाईक्यू को सॉल्व करने का काम आप किससे करेंगे, किताब के द्वारा करेंगे। मार्केट में फेक ओएमआर शीट कई सारी अवेलेबल होती हैं, जिसके पैसे की अगर मैं बात करूं तो एक रुपये या दो रुपये समथिंग के आपको ओएमआर शीट एक पेपर जो है वो मिलेगा, और आपको पचास सौ रुपये में लगभग काफ़ी सारी फेक ओएमआर शीट जो है वो मिल जाएंगी।
जिसमें आप लोग क्या करेंगे, अपने क्वेश्चंस को फिल करने की प्रैक्टिस करते रहेंगे। जब तक आप यहाँ पर क्या करेंगे, इससे आप लोगों का जो तीन घंटे का टाइम आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड हो रहा है, इस तीन घंटे के टाइम में आप लोगों को टाइम मैनेज करना आ जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को किस क्वेश्चन को ज्यादा समय देना है, जब भी आप ऑफलाइन पेपर दें या ऑनलाइन पेपर दें, पेपर आपका किसी भी मोड में हो, हम हमेशा यही बात कहते हैं कि किसी भी क्वेश्चन पर बहुत ज्यादा देर तक समय बर्बाद नहीं करना है। तो Offline Exam देते समय अगर बहुत ज्यादा डर लग रहा है, ओएमआर शीट का मेजर डर है कि भाई ये हमसे फिल नहीं होगा, तो भाई हम ऐसे समय में रह रहे हैं जहां पर सारी वस्तुएं अवेलेबल होती हैं, सारी चीजें अवेलेबल होती हैं। आप लोग किसी भी स्टेशनरी शॉप पर जाएंगे, एक ओएमआर शीट आपको क्या होगी, ओएमआर शीट आप लोगों को मिल जाएगी। कुछ इस तरीके की ओएमआर शीट आप लोगों को मिलेगी जहां पर आप लोग अपने नंबर को यहां पर फिल करेंगे। लेकिन यहां पर मैं आप लोगों को बता दूं, ये तो मैंने सिंपल आप लोगों को एक बताने के लिए यहाँ पर किया है कि भाई इस तरीके की ओएमआर शीट जो है वो आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है, जिसमें क्वेश्चन चार ऑप्शन आप लोगों को दिए होंगे। अब जैसे इसमें सर्कल है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको सर्कल करेंगे, लाइक किसी भी आपको ब्लैक और ब्लू पेन जो है वो ले जाना है, यहाँ पर सर्कल किया, यहाँ पर क्या किया, इनको फिल किया। जब भी आप गोले फिल करेंगे इस तरीके से तो उसमें भी आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी। हमेशा मोटे पेन का पॉइंट ही रखना है, पेन जो है वो उसका पॉइंट कैसा होना चाहिए, थिक होना चाहिए, मोटा होना चाहिए, ताकि आपने एक बार यहाँ पर यूज किया और एक बार में ही क्या हो गया, बॉल जो है यहाँ पर ये जो सर्कल है ये ब्लैक हो जाएगा ऑटोमेटिकली। यहाँ पर बहुत देर तक ऐसे घिसना नहीं पड़ेगा। पतले पॉइंट के पेन को बिल्कुल भी यूज नहीं करना, इससे समय जो है ज्यादा वेस्ट होता है। डार्क पेन यूज करें, यानी कि ब्लैक पेन तो यूज करना ही है, लेकिन जो चलने में कैसा हो, थिक हो, डार्क हो, और एक बार में एक मोटी लाइन खींच कर देख लेना क्या उसे अच्छे से ड्रॉ हो रहा है या नहीं हो रहा है। I hope कि ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। मैं आशा कर रही हूँ कि ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। परीक्षा का मोड कोई भी हो, चीज़ें चाहे कितनी भी डराने वाली हों, लेकिन आपको डरना नहीं है। विद्यार्थी जीवन होता ही ऐसा है कि जिसमें कई सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन डर के आगे हमेशा जीत ही होती है। इस बात को आप लोगों को याद रखना है। ऑल राइट गाइज, बाकी का सेवन डेज फ्री ट्रायल में सभी लोग एनरोल जरूर करें। यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग हमें फॉलो भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है तो फॉलो भी कर सकते हैं। Unacademy ऐप आप लोगों को डाउनलोड करना है, UGC NET कैटेगरी में आप लोगों को जाना है और जैसे ही आप UGC NET कैटेगरी में जाएंगे आपको आपके सभी फेवरेट Educator जो हैं यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके लिए स्टोर पर जाकर यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या नया चल रहा है, कौन सा बैच नया चल रहा है, वो भी आप लोगों को मिल जाएगा।
बैचेस भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जितने बैचेस यहाँ पर शुरू हो रहे हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों को अपने किसी Educator को फॉलो करना है तो आप अपने Educator को फॉलो कर सकते हैं। मुझे parul singh को फॉलो करना है, यानी कि मुझे आप लोगों को मुझे फॉलो करना है तो मुझे मेरे नाम के साथ फॉलो कर सकते हैं। अपना नंबर एंटर करेंगे और मेरी सभी फ्री और स्पेशल क्लासेस के साथ और पेड क्लासेस के साथ आप लोग क्या करेंगे, जुड़ जाएंगे। बाकी आज के लिए इतनी ही मुलाकात करते हैं। Thank you so much guys, अपना ध्यान रखें, खुश रहें, बाय बाय, टेक केयर।